है वर्ट सब्सक्राइज गुड मॉनि वेल्कम टू सिला संगम ब्लॉक्स सो दोस्तों अभी फिलाल हम लोग रेडी हो चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं रामगण मार्केट क्योंकि सीला जो है काफी दीनों से बोल रही है जाने के लिए पिछला एक महिना से ही बोल रही है जा रहा है जब भी विक्ली अफ रहता था कुछ ना कुछ जो है काम पढ़ने के कारण नहीं जा पाते थे इसके वज़ाय से जो है पेंडिंग में रहा था तो फिलाल अभी हम लोग जा रहे हैं दूगु हम और रोडी हो चुके हैं और अभी सीला भी रेडी हो रही है तो अभी हम लोग निखलेंगे रामगर वहां पर सीला को लेना है अपने लिए कपड़ा हमको जो है मोबाइल बनाना है तो आप सभी को दिखाते हैं कि कौन सा फोन हमें रिपेरिंग करवाना है उसका डिस्पेले खराब हो गिया है यही वह मोबाइल है ओपो का ओपो का फोन है दूट्ट गिया है तो यह अंधेरा आता है बर्पर उसको रिफेरिंग करवाना है इसका डिस्पेले पूरा चेंज होगा आप देखते है क्या प्राइस है इसका केर में तो अब हमले सबकों सुर्स हो चुके हैं जाने के लिए और हम लोग अब ही निकलते हैं जलिए तो फाइनली अभी हम लोग आ चुके हैं अभी देखते हैं वहाँ पर मिलता है कि नहीं तो फिलहाल जो है हम लोग अभी आखिके हैं मेंडोर तरफ और शिलाग यहां पर ले रही एक पूरती फोन दिये थे बनवाने लेकिन यह बना नहीं क्योंकि डिस्प्ले खतम हो गया इसके बज़र से जो है यह इसको देंगे कल रिपेरिंग करने के लिए और कल दोबारा आन पड़ेगा कैसे दे रहे हैं कैसे जो पोजी कार दो तो मस्रूम तेन फूर पर केजी दे रहा था काफ़ी संता दे रहा था और अब यह टोगो खा रहा है आइस क्रीम कोन आज खारा है चोकोबार दो शीला यहां पर ले रही है अपने लिए सूप ठेक है तो अभी हम लोग कपड़ा ले लिए हैं गाइस और अगर आप लोग यहां रामगड आते हैं तो यहां एक पीपल का पेड़ दिखेगा आप सभी को पीपल के पेड़ के पगल में जो है इस अंकल का दुकान है तो यहां पे आके आप ले सकते हैं काफी बेश्ट और काफी अच्छे प्राइज में यहां पर मिल जाएगा आपको तो फिलाल अभी हम लोग चलते हैं तो अभी हम लोग डूगू के लिए टी-शेट ले रहे हैं तो थोड़ा बड़ा है पूल बाजू में है वूला तो अच्छा है रेड़ वाला टी-शेट जो है यह दूगू खुद से पसंद दिया है अपनी से तको इस तरह दिखेगा बड़ शादिखेगा ही रो जैसा दिखेगा ही रो जैसा अब बूग के लिए दूगू टी-शेट पसंद आया है दूग अब बढ़िया हीरो जैसा लग रहा है पाबू और अभी देख रहा है जीन्स तो अभी डूगू के लिए चस्मा लेने के लिए आ गया है हम लोग दिखा इधर हीरो जैसा लग रहा है तो अभी हम लोग आ गया है जोस दुकान गना का जूस पीने के लिए और डूगू जो है बहुत ही जीत करने लगा था चस्मा लेने के लिए तो इसको चस्मा लेगी दिए लाट्ट में तो गया जबी हम लोग यहां पे मस्रूम ले रहे हैं यहां पे दादी की पूरी दादी जो की असे रुपे में हम लोग को देड़ के जी मस्रूम दे दी पूरा स्वापिंग हो चुका है खतम अभी हमने घर लुकर दे हैं कौन तो बना है नहीं है तो गाइस फाइनली अभी हम लोग आ चुके हैं घर सारा स्वापिंग करके और अभी वहां पे स्कूटी में देख रहा होगा प्लास्टिक में मस्रूम जो के काफी सस्ता में मिला और तो हम लोग एक way जो है लिलिए हैं और दिखाते है आप सभी को गाइस देख सकते हैं इतना सारा मस्रूम जो है एक सुप हो गया है इसमें बहुत सारा है वह हमको लगता है इसमें 1.5 कज़ी हो जाएगा 1.5 कज़ी मस्रूम हो जाएगा और यह रहा बाबू का टी-इश मस्रूम को जो मस्रूम जो है अच्छा है उसको साइट कर दे रही है जो टुकडा में हो गया वह अभी बनेगा तो मस्रूम एक भी खराब नहीं है बस टुकड़ा टुकड़ा हो गया है अब फिलाल अब भी सीला जा रही है मस्रूम का सबजी बनाने के लिए और अब हम लोग खाना खाते हैं और आज का जो ब्लॉग है हम समाब्द करते हैं यहीं पर आप सभी से मिलते हैं इसकी झाल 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 झाल